हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं पूनम स्वागत करती हूं आपका let's vlog with Poonam में। आज मैं शेयर कर रही हूं आप सबके साथ सूजी से बना हेल्दी टेस्टी नाश्ता जो झटपट बनकर तैयार होगा और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। इसे हम बहुत ही कम घी तेल में बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए बनाते हैं। नाश्ता बनाने के लिए हमें चाहिए यहाँ पर सूजी। हम बारीक वाली सूजी लेंगे, एक कटोरी भरकर यहाँ पर सूजी लेंगे। अगर आपके पास मोटी सूजी तो इसे आप मिक्सी में ग्राइंड भी कर लीजिए। उसके बाद लेंगे हम यहाँ पर आधा कटोरी दही। हमें यहाँ पर फ्रेश दही लेनी है। इन दोनों को हम अच्छे से कर देंगे मिक्स। अब यहाँ पर हमें थोड़ा सा पानी इसमें ऐड करना है, लगभग आधा कटोरी के करीब। जैसे ही इसमें पानी डाल देंगे उसके बाद यहाँ पर इसको भी हम इसमें मिक्स कर देंगे अच्छे से और इसे हमें रेस्ट के लिए छोड़ देना है लगभग 10 से 15 मिनट के लिए। तब तक हम यहाँ पर स्टफिंग की तैयारी कर लेते हैं। अब चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ पर लिए हमने दो चम्मच तेल। जैसे ही हमारा तेल गर्म होगा इसमें डाल देंगे आधा चम्मच जीरा और जीरा को चटकने के बाद यहाँ पर डाल देंगे दो चार लहसुन की कलियों को इस तरह से बारीक कट करके लिया है। लहसुन को भी थोड़ा सा भून लेने के बाद इसके बाद डालेंगे इसमें हम हरी मिर्च। दो हरी मिर्च को यहाँ पर बारीक कट करके लिया है, इसे भी इसमें डाल देते हैं। इसको भी कर देते हैं हम फ्राई और इसके बाद डालेंगे यहाँ पर प्याज। एक प्याज को मैंने इस तरह से बारीक कट करके लिया है। प्याज को भी हमें हल्का सा भूनना है, ज़्यादा नहीं पकाना, सिर्फ एक मिनट के लिए इसमें तेल में फ्राई कर लेंगे। और यहाँ पर जैसे ही हमारा प्याज भी अच्छे से हो जाएगा इसमें फ्राई, उसके बाद डाल देते हैं इसमें हम शिमला मिर्च। यहाँ पर एक शिमला मिर्च को इस तरह मैंने बारीक कट करके लिया है, ये भी डाल लेते हैं। इसकी जगह पे आप कोई भी सब्ज़ी आपके पास है, गाजर है या और भी सब्जियाँ जो यूज़ करना चाहते हैं वो भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे पास ये सब्जियाँ थे, मैंने इसी का इस्तेमाल किया है। अब जैसे ही इसको भी हम थोड़ी सी देर भून लेंगे, एक मिनट के लिए शिमला मिर्च और प्याज को अच्छे से भून लिया है। अब डालेंगे यहाँ पर मसाले। सबसे पहले हम लेंगे यहाँ पर नमक। नमक हमें यहाँ पर स्वाद के अनुसार लेना है। थोड़ी सी डालेंगे यहाँ पर हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच यहाँ पर लेंगे हम आमचूर पाउडर और आधा चम्मच यहाँ पर लेंगे हम गरम मसाला। इन सभी मसालों को हम यहाँ पर कर देंगे अच्छे से मिक्स और सिर्फ एक मिनट के लिए ही हमें यहाँ पर लो फ्लेम पर सब्जियों के साथ में मसालों को अच्छे से भून लेना है। उसके बाद डालेंगे हम यहाँ पर आलू। ये मैंने दो आलू को इस तरह से मैश करके लिए हैं, उबले हुए आलू हैं और इनको भी हम यहाँ पर सब्जियों के साथ कर देंगे अच्छे से मिक्स और इसे हमें अच्छे से भून लेना है। लगभग एक से डेढ़ मिनट के लिए ही हमें यहाँ पर अच्छे से भून लेना। जैसे हमारा आलू हो जाएगा यहाँ पर भून जाएगा, इसके बाद यहाँ कर देंगे गैस की फ्लेम को बंद और इसे हम अलग से एक बर्तन में निकाल लिया है और इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। और देखिए 10 से 15 मिनट के बाद यहाँ पर सूजी भी हमारी अच्छे से फूल गई है। अब इसमें डालेंगे हम यहाँ पर नमक। नमक हमने पहले नहीं डाला था और याद रखिए नमक हमने मसालों में भी डाला है, तो इसलिए थोड़ा सा नमक डालेंगे और यहाँ पर थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। देख लेंगे हमें किस तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए है, मैं आपको दिखा देती हूँ। यहाँ पर हमें यहाँ पर जिस तरह हम इडली का बैटर तैयार करते हैं इसी तरह का हमें बैटर बनाना है। और थोड़ा सा डाल देंगे यहाँ पर बेकिंग सोडा।
इससे हमारे जो नाश्ता है अच्छे से फूला फूला बनेगा और बढ़िया टेस्ट आएगा। और यहाँ देखिए इसी तरह का हमें बैटर रखना है और इसके बाद चलते हम गैस की तरफ। अब लेंगे हम यहाँ पर नॉन स्टिक पैन, इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा घी। आप इसकी जगह पे तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके ऊपर डाल देते हैं हम जो सूजी का बैटर तैयार किया था थोड़ा सा। इस तरह से हमें अच्छे से फैला देना है पतला पतला ही। इसके बाद डाल देंगे यहाँ पर आलू। आलू को मैंने इस तरह से टिक्की की तरह बना लिया था और इस तरह से डाल, टिक्की हमें यहाँ पर थोड़ी सी पतली ही बनानी है। और इसके ऊपर भी हमने जो बैटर बनाया था सूजी का वो डाल देते हैं। बिल्कुल हमें यहाँ पर थोड़ा ही डालना है। इसको हमें आलू को अच्छे से ढक देना है, इतना ही डालना है। और इसको हम ढक करके पकाएंगे लो फ्लेम पर एक मिनट के लिए। जैसे ये एक साइड से अच्छे से सिक जाएगा हम यहाँ पर पलट लेंगे इसको, दूसरी साइड से पका लेते हैं। देखिए एक साइड से हमारा ये अच्छे से पक गया और अच्छे से फूल भी गया है। आपको मैं बाद में दिखाऊंगी। और इस तरह से हम इसको दबा देंगे जिससे कि आलू और सूजी अच्छे से सेट हो जाए। देखिए दो तीन मिनट लगे हैं और जो हमारा नाश्ता अच्छे से बनकर तैयार हो गया। गैस की फ्लेम को हमें यहाँ पर लो ही रखना है। और देखिए मैं आपको काट कर दिखाती हूँ। इसी तरह हम बाकी के बचे हुए नाश्ते भी बना लेंगे। एक कटोरी सूजी में यहाँ पर दो से तीन लोगों के लिए अच्छे से नाश्ता बन जाएगा और बहुत ही टेस्टी है ये और हेल्दी तो है ही, क्योंकि हमने इसमें बहुत ही कम घी तेल का इस्तेमाल किया है। ये बच्चे बड़े सभी को पसंद आएगा। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।